पूर्वी अफ्रिका से एक बड़ी आफ़त भारत में प्रिवेस कर चुकी है। कोरोना की चौथी लहर किया शंकाओं के बीच पूरे उत्तर बंगाल सिक्किम में नैरोवी मक्खी का प्रकोप शुरू हो गया है। शिक्किम मनीपाल प्रोदिकी संस्तान परिसर और इसके आस पास के इलाकों में इस मक्खी का संक्रमन तेजी से फैल रहा है। बताया जा रहा है कि सिक्किम मनिपाल के एक सोव से भी अधिक छात्र नेरोबी मक्यों द्वारा संक्रमित हुए हैं अधिकारियों ने कहा कि हाले में मक्यों से संक्रमित हुए एक छात्र के हाथ की सरजरी करने पड़ी शिली गुडी के कुछ हिस्सों में जैसे प्रधान नगर, बाग जो तिन कॉलेनी में नेरोवी मक्हियों से कई लोग संक्रमित हुए हैं इस एसिड फ्लाई का प्रकोप बहुत तेजी से बढ़ रहा है इसके फैलने की रपतार बहुत तेज है चीटी की तरह देखने वाला ये कीडा काफी खतरनाक है बता जाता है कि ये मक्हिया काटती नहीं है लेकिन अगर मक्ही शरीर पर बैठ है या चिप के तो उसे छुना नहीं चाहिए छुने पर या इससे मसलने से ये एसिड जैसा जहरीला पदार्थ छोड़ता है जिसे पैडरिन नाम से जाना जाता है जो बहुत ही हनिकारक होता है इस पैडरिन के त्वचा के संपर्क में आने से ही रसायनिक जलन पैदा करता है आखों को मसलते वक्त अगर ये खतरनाक पैडरिन आखों तक कहुंच जाता है तो कुछ देर के लिए संक्रमित बैकती अंधेपन का भी शिकार हो सकता है चिक्चकों की सला है कि शरीर पर इसके बैठने या चिपकने का अगर किशी को पता चलता है तो इसे धीरे से फूंक मार कर उड़ा देना चाहिए प्रस करके इस एस प्लाई को हटा देना चाहिए उसके बाद तुचा को साबून से अच्छे से साफ कर लेना चाहिए नैरभी फ्लाई प्लाई उसके बाद बाद तो आपके चाहिए not so common during the when times because everything was focussed on covid but now the covid is not much there, then again this thing is started there is a kind of panic going around in the community itself on daily basis 2-3 cases are coming in the OPT with the infection and dermotitis caused by the Nairobi fly we have made a group of team for the inspection and for the investigation regarding the authenticity and like the number of cases for the students at SMIT this insect is mostly attracted to lights and I guess SMIT is having very good powerful lights so maybe because that and weather is also very humid these days so the maybe the students are keeping the windows open keeping the lights on and because students they usually the campus is very bright full I would like to appeal all the public in an around wrong to area that not to get panicky okay this insect is usually creating the infection toxin infection but it's not giving you such serious complications to the skin until unless you are like scratching a lot or me infecting yourself with the nails you